नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल जॉब इन्फॉर्मेशन आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, एक बड़ी न्यूज़ अपडेट लेकर के आए हैं दोस्तों। यहाँ पर जो न्यूज़ अपडेट है, 2017 में बहाल हुए पुलिस, जितने भी पुलिस सिपाही बहाल हुए थे 2017 में दोस्तों, अड़सठ सौ कम से कम विद्यार्थी 2017 में पुलिस बने थे। तो उन्हीं के संबंध में दोस्तों एक अपडेट लेकर के आए हैं दोस्तों। यहाँ पर अपडेट यह है कि देखिए दोस्तों, कल जो न्यूज़ हम डाले थे कि हाईकोर्ट नोटिस जो मतलब जारी कर दिया गया है कि आप लोगों का जो है नौकरी खतरे में पड़ सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर एक फिर से अपडेट लेकर के आए हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए कि दो हज़ार सत्रह में बहाली पुलिस कर्मियों की जो है सूची मांगी मांगी गई है दोस्तों। और यह सूची जो आप लोगों का दिशा निर्देश दिया गया है कि दोस्तों कब तक जो है आप लोगों को जमा कर देनी है। तो देखिए दोस्तों, झारखंड पुलिस साल 2017 में जो बाहर बहाल 6000 से अधिक पुलिसकर्मियों की नियुक्ति मामले में हाईकोर्ट के नोटिस के बाद देखिए पुलिस मेंस एसोसिएशन पुलिसकर्मी के पक्ष में सामने आया है। मेंस एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने कहा कि पूरे मामले में वैधानिक पहलुओं पर आने वाले खर्च का वाहन मेंस एसोसिएशन करेगा। ठीक है, पांडे ने इस मामले में झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन के सभी स्तर के सभापति, सचिव और इकाई के शाखा पदाधिकारी 2017 में पुलिस फोर्स ज्वाइन करने वाले मेंस एसोसिएशन के सदस्य की सूची मूल कॉपी 14 सितंबर तक जो है आप लोगों को भेजने का निर्देश दिया है। लापरवाही बरतने वाले शाखा को संघीय नियम के अनुरूप जो है 15 सितंबर के कारण बताओ नोटिस जारी किया जाएगा। आगे हम लोग देखें तो दोस्तों मामला क्या है, मामला के बारे में हम लोग जानना चाहते हैं। तो देखिए, झारखंड हाईकोर्ट 23 अगस्त को सिपाही नियुक्ति नियमावली की चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई हुई थी। ठीक है, 23 अगस्त 2021 को मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन, जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के मामले में सुनवाई की थी। उस दौरान राज्य के देखिए बात करें दोस्तों इधर तो राज्य के देखिए जवाब को दे, देखते हुए कड़ी नाराजगी जताई थी। खंडपीठ ने जानना चाहा था कि उसके 16 जनवरी 2017 के आदेश का अनुपालन क्यों नहीं किया गया। पीठ ने कहा था कि आदेश का अनुपालन नहीं करना अवमानन का मामला बनाता है। और खंडपीठ ने गृह सचिव को नोटिस जारी कर पूछा था कि क्यों नहीं आपके खिलाफ अवमानन का मामला चलाया जाए। नोटिस का जवाब अगली सुनवाई के पूर्व then दिशा निर्देश दिया गया था। साथ ही राज्य सरकार दिशा निर्देश दिया था कि सिपाही पद पर जो है नियुक्ति किए गए करीब अड़सठ सौ सिपाहियों की व्यक्तिगत रूप से लिखित में सूचित किए जाए कि मामले के अंतिम आदेश से आपकी नियुक्ति प्रभावित होगी। इस आशा आशय का अखबारों में भी नोटिस छपवाने का निर्देश दिया गया था। मामले की अगली सुनवाई देखिए 18 अक्टूबर की तिथि को जो है निर्धारित की थी। हाईकोर्ट के आदेश के बाद पुलिस मुख्यालय 6000 सिपाहियों के संदर्भ में भी सभी जिलों के एसपी को नोटिस भेजा था। तो दोस्तों ये था पूरा न्यूज़ दोस्तों, झारखंड पुलिस एसोसिएशन की तरफ से ये न्यूज़ पूरा आया था दोस्तों आप लोगों का। तो वीडियो में बने रहने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।